नमस्ते भारत, मैं हूँ Bhumika Mehta, अपने देश की बेटी और अपने भाई की बहन सुशांत सिंह राजपूत की बहन। आजकल जो बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा है वो है श्रद्धा मर्डर केस। और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि मर्डर हो गया, कातिल मिल गया, कातिल ने बयान में ये कह दिया कि हाँ मैं कातिल हूँ, मैंने किया है अपनी गर्लफ्रेंड का, अपने प्यार का खून। लेकिन क्यों दिल्ली पुलिस इन्हें नहीं पकड़ रही? बताया था मैंने आपको मेरी लास्ट वीडियो में कि कैसे एक केस जो खुद दिल्ली का है और जिसमें तीन आरोपी थे, जिसके खिलाफ सबूत नहीं मिलने पर सुप्रीम कोर्ट ने उन लोगों को बरी कर दिया। ऐसे ही अगर मुजरिमों को बरी कर दिया जाएगा महज एक सबूत के वजह से, जबकि सबूत के बिना पर सारी चीजें होती हैं, मानती हूँ, लेकिन एक कबूलनामा भी होता है और वो भी इतने संगीन जुर्म के लिए। कोई अपनी गर्लफ्रेंड को काट दे रहा है टुकड़ों में, तो ये तीन जन जिन्हें बरी किया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उन्होंने बलात्कार किया, रेप किया। ऐसे लोगों को छोड़ दिया जाता है क्योंकि इनके पास सबूत नहीं होता। किसकी किसकी वजह से ये सबूत नहीं मिलते हैं? मैं कहती हूं कि अगर श्रद्धा के मां-बाप ने अगर अहम वक्त पर, सही वक्त पर ये नहीं सोचा होता कि उनकी बेटी के पोस्ट क्यों नहीं आ रहे हैं सोशल मीडिया पे, जो कि बहुत एक्टिव है, या फिर क्यों कोई बात नहीं हो पा रही है, उनके दोस्तों को कुछ क्यों नहीं पता है, अगर शक नहीं होता, अगर उन्होंने मुंबई पुलिस में रिपोर्ट नहीं दर्ज की होती अपनी बेटी के गुमशुदा होने के शक पर या गुमशुदा होने पर, तो ये बात कैसे बाहर निकलती? न्यू दिल्ली हो, महाराष्ट्र हो या कहीं की भी पुलिस हो, जब तक किसी ने you know FIR या कोई चीज नहीं दर्ज कराई, तब तक ये जुर्म एक्चुअली किसी को नहीं दिखते। ऐसा डर नहीं है अब किसी कातिल के अंदर कि अगर हम किसी का कत्ल कर रहे हैं तो आगे जाकर हमें सजा मिल सकती है। ऐसा कोई डर नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए है क्योंकि पुलिस, जो आज की पुलिस है, वो सिर्फ पैसे खाकर बैठने का ही काम करती है। उन्हें पैसे दो, उनके ऊपर पैसे फेंको, वो काम करती है। काम बेसिकली वो गवर्नमेंट का करती है, हाई प्रोफाइल केसेस का करती है। हाई प्रोफाइल केसेस में भी जैसे सुशांत का केस है, उसे ढकने के लिए करती है।
तो आजकल बहुत इजी हो गया है कि किसी का कत्ल करो, सारे सबूत मिटा दो, कोई नहीं पकड़ा जाएगा। मैं इसीलिए ये सब कह रही हूँ क्योंकि मैं बहुत निराश हूँ। मैं बहुत ज़्यादा निराश हूँ। पाँच दिन की रिमांड पर आफ्ताब अमीन पूनावाला को जब जेल में रिमांड में डाला गया था, उसने इतना गुमराह किया दिल्ली पुलिस को and is it very easy I think so पाँच दिन तक गुमराह किया उस पुलिस को। मेहरौली की जंगल की खाक छानते रहे, कुछ नहीं मिला। लास्ट में उसने ये कह दिया कि हाँ मैंने सिर को जलाने की कोशिश की, सिर नहीं जला तो मैंने उसे दफना दिया। ऐसी काफ़ी सारी बातें अब सामने आई हैं, जो मैं आप तक पहुंचाना चाहती हूँ, क्योंकि ये बहुत गंभीर मसला है, जो पूरे भारत को अभी झुझला के रख दिया है। प्यार क्या है? क्या प्यार इस तरह का होना चाहिए? हम कहते हैं हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हम सब एक है। बट जब ऐसी बातें आती है ना सामने, तब माँ बाप रो कर अपने बच्चों को कहते हैं, देखो बेटा, इसीलिए मना करते हैं। प्यार करो, देख जान कर, समझ बूझ कर, अपनी कास्ट में करो। हमेशा माँ बाप ये कहते हैं, अपनी कास्ट में करो। तब हम भी ये कहते हैं, क्या यार कास्ट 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 कर रहे हो? लव इज़ ब्लाइंड नो माननी चाहिए माँ बाप की बातें माननी चाहिए, नहीं तो ये हशर किसी का भी हो सकता है। खैर, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, सुनिएगा ध्यान से, तेरह हड्डी मिली है। नई दिल्ली की पुलिस को तेरह हड्डियाँ बरामद हुई है, लेकिन अभी फॉरेंसिक रिपोर्ट आई नहीं है। आज आ, कहा गया है कि you know 48 घंटे या 72 आवर्स के अंदर फॉरेंसिक रिपोर्ट्स मिल जाएँगी, जिसमें ये पता चलेगा ये जो हड्डियाँ है जिनमें ये बताया गया है फॉरेंसिक डिपार्टमेंट की तरफ़ से देखकर इतना बताया ज़रूर गया है कि कलाई कलाई और कोनी, आप समझ रहे हो, हाथ, कलाई, कोनी, ये एक पीस काटा गया है। हाथ नहीं है, कलाई है, कोनी है, कोनी तक का। इमेजिन भी करोगे तो पगला जाओगे। मुझे बोलने में अजीब लगता है रोज ये सब, बट बताना ज़रूरी है कि कलाई और कोनी तक का एक पीस मिला है, जो कि बहुत ही टफ, बहुत ही हार्ड होता है। जॉइंट्स मिले हैं, कुछ सॉफ्ट हड्डियाँ मिली है।
पाँच छः महीनों के बाद भी ये सब मिला है which is absolutely I mean क्या कहूँ but it's good for the case तो फॉरेंसिक रिपोर्ट की तरफ़ से अभी तक ये चीज़ नहीं आई है कि ये इंसान की हड्डी है या नहीं, लेकिन कहा ज़रूर जा रहा है कि ऐसा हो सकता है। अगर ये हुआ तो ये साबित हो जाएगा ये श्रद्धा की बॉडी का टुकड़ा है या नहीं, क्योंकि श्रद्धा के पिता और भाई का डीएनए टेस्ट जो लिया गया है डीएनए सैंपल जो लिया गया है, उससे मैच किया जाएगा और उससे पता चलेगा कि ये श्रद्धा की बॉडी का टुकड़ा है या नहीं। अगर ये साबित हो जाता है कि ये श्रद्धा की ही बॉडी का टुकड़ा है तो इस आफ्ताब अमीन पूनावाला को मार मार के हड्डी पसली तोड़ तोड़ के उसके एक एक अंग को काट काट के साले कुत्ते के ब, बलि नहीं इनको ऐसी जगह पे डालो ना जहाँ पे उसको मौत भी नसीब मतलब मौत के बाद कोई जानवर भी ना छुए। ऐसी ऐसी जगह डालो। मैं चाहती हूँ कि अगर श्रद्धा की मौत सच में हो गई है ऑफ़ कोर्स हुई है क्योंकि काफ़ी सारे सबूत मिले हैं। पिछले वीडियो में मैंने कहा था काफ़ी सारे सबूत मिल सकते हैं और मिले हैं। मुझे बोलने में भी बहुत हिचकिचाहट हो रही है। आ, एक सीसीटीवी फुटेज मिली है जहाँ पर काफ़ी घनी रात यानी दो ढाई बजे के आ, करीब ये सीसीटीवी कैमरा में ये फुटेज रिकॉर्ड हुई है और ये आ, जो उसका घर है जहाँ पर वो और श्रद्धा रहते थे आ, पिछले तीन सालों से लिव इन रिलेशन में रहते थे कहा गया है उसके मम्मी पापा ने बताया। उस घर से मेहरौली के रास्ते के बीचों बीच ये फुटेज बरामद हुई है जहाँ पर क्लियरली दिखाया गया है कि आफ्ताब अपने पीठ पीछे एक वो बैग बैग लेकर जा रहा है जिसमें टुकड़े हैं ऑफ कोर्स ब्लैक कलर का बैग दिख रहा है एंड वो मेहरौली के जंगल की तरफ़ जा रहा है। इस, ये फुटेज में क्लियरली दिख गया है। एंड एंड ये थर्टीन ये जो तेरह हड्डियाँ हैं वो मिल गई है जिसके बिनाम पर डीएनए सैंपल लेकर डीएनए टेस्ट किया जाएगा। एंड uh, इसने आखिर में अब ये भी मान लिया है कि उसने ना सिर्फ़ उसके शरीर के टुकड़े किए यानी कि श्रद्धा के शरीर के टुकड़े किए लेकिन नफरत इतनी बढ़ गई थी कि 18 मई को उसने ये सारी चीज़ें करी हत्या की और टुकड़े किए। और 23 मई को 23 मई 2022 को उसकी भड़ास, उसकी, उसका गुस्सा अभी भी बाकी था। उसने तीन तीन बड़ी बड़ी जो उसके बेडरूम में श्रद्धा और उसकी फ़ोटोज़ थी, उसे तोड़ा, उसे मरोड़ा और उसे भी जलाया। एंड uh, ये भी पता चल रहा है कि ये बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल लाइफ जी रहा है। इसके माँ बाप का कोई अब अभी तक अता पता नहीं है। ऐसा नहीं हो पा रहा है कि उसके माँ बाप को इत्तला किया जाए कि उसके बेटे ने क्या किया है। माता पिता का कोई पता नहीं चल रहा है कहाँ है, क्या है। तो ये कहाँ से बिलोंग करता है? इतना साइकोनेस, इतना गुस्सा, इतना आक्रोश कि वो अपनी गर्लफ्रेंड का गला घोट के या मुँह दबा कर उसने हत्या कर दी। उसके बाद उसने उसके टुकड़े करे और उसके बाद बेफिक्र होके वो पाँच महीने तक उसी फ्लैट में रह रहा है, बिना डर के। आपको ये भी बता दूँ कि सिर्फ़ तेरह हड्डियाँ ही नहीं मिली है, और भी बहुत कुछ मिल रहा है। एंड ऋषिकेश, हरियाणा चित्तौड़गढ़, इन सारी जगहों पर भी दिल्ली पुलिस के इंसान चले गए हैं, लोग चले गए हैं अपनी अपनी टीम लेकर, क्योंकि टुकड़े जो होते हैं वो अगर पानी में गिरे हैं तो पानी के बहाव से इन सारी जगहों पर जा सकते हैं। और मेहरोली के जंगल से होते हुए इन सारे रास्तों पर भी टुकड़े मिल सकते हैं, ऐसा मानना है दिल्ली पुलिस का, जिसकी वजह से इन सारी जगहों पर भी दिल्ली पुलिस की टीम पहुँच चुकी है। एंड आज भी सारी जाँच करी गई है, कल भी की जाएँगी। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पाँच दिन की रिमांड और मिली है तो दो दिन तो और निकल गए, अभी बचे हैं सिर्फ़ तीन दिन, जिसके अंदर इस आदमी ने आ, बहुत सारी चीज़ें बता दी, लेकिन स्टिल दिल्ली पुलिस को सेटिस्फैक्शन नहीं हो रहा है, क्योंकि सबूत के बिना पर ही इसे you know सज़ा मिलेगी। और हम सब चाहते हैं कि इसे फांसी की सज़ा तो मिले, लेकिन you know कतरा कतरा इसे तड़पा तड़पा के दी जाए। मैं तो कहूँगी इसे फांसी नहीं, इसे काटा जाए, इसके इसके मेन पॉइंट को काटा जाए। साले कुत्ते, बहुत ज़्यादा गर्मी चढ़ी है ना लड़कियों के साथ संबंध बनाने की, उसको प्यार के जाल में फंसाने की, उसके बाद उसे मारकर उसके टुकड़े करने की। तेरे टुकड़े टुकड़े होने चाहिए। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये जो ऋषिकेश, हरियाणा, चित्तौड़गढ़, ये सारी जगहों पर जो टीम गई है, उन लोगों का ये भी मानना है कि जिस आरी से इसने टुकड़े किए थे, उस आरी को भी इसने मेहरौली के जंगल के थ्रू पानी में बहाया था, जहाँ से बरामद नहीं हुआ है और इसी वजह से इन लोगों ने ये सारी टीम बनाई है ताकि किसी बहाव में अगर आरी चली गई है इन सब जगहों में तो उसको भी ढूंढा जाए। एंड बहुत ही मेहनत कर रहे हैं। लेट्स सी क्या होता है बट मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ कि श्रद्धा को एटलीस्ट कुछ कुछ राहत मिले। उसके उस टुकड़ों से जब पता चलेगा कि वो श्रद्धा ही है। I don't know how to say but कहीं ना कहीं उस, उसकी हत्या की जो सज़ा होगी, उस उस कमीने आफ्ताब को जो सज़ा दी जाएगी, कहीं ना कहीं श्रद्धा होगी और उससे भी श्रद्धांजलि मिलेगी, उसे भी थोड़ी सी सुकून मिलेगी। क्योंकि उस लड़की ने बहुत प्यार किया आफ्ताब को। उसने वैलेंटाइंस डे के दिन फ़ोटोज़ भी लगाई थी, हैप्पी डेज़ करके। एंड वो बहुत you know जद्दोजहद कर रही थी अपने रिलेशन को बचाने के लिए। शी वॉज़ ऑनेस्ट बट ये लड़का इतना इतना गंदा, इतना क्या भरा पड़ा है इसके अंदर। एनीवेज मैं इसीलिए आज मन की शांति के लिए भी आ, हमारे यहाँ पर कोलकाता में जलाराम मंदिर है। I don't know कितने लोग जानते हैं। तो उधर गई थी। मेरे डैडी को बुलाया था। मेरे डैडी आए नहीं। मेरे धोखेबाज डैडी। बहुत धोखा दिया मेरे डैडी ने। मैं काफ़ी देर तक वेट करती रही बट डैडी आए नहीं। एनीवेज बट um, थोड़ा दिल को सुकून मिला। एंड uh, वही ब्लेसिंग्स मैं आप सब तक भी देना चाहती हूँ। लव यू ऑल जुड़े रहिए। कुछ नई अपडेट आने पर मैं ज़रूर अब तक सामने लाऊँगी। तब तक आप कमेंट करिए कि आपको ये सब जानकर कैसा लगा, ये जो हड्डियाँ मिली है, जो फॉरेंसिक रिपोर्ट। एंड बहुत इंपॉर्टेंटली एक और चीज़ मैं बताना चाहती हूँ कि नार्को टेस्ट नार्को टेस्ट करवाने की बात चल रही है। अदालत ने परमिशन दे दी है, आफ्ताब अमीन पूनावाला का नार्को टेस्ट होने वाला है। इसी दो या तीन दिन के अंदर ही होना है क्योंकि रिमांड खत्म हो जाएगी। तो नार्को टेस्ट में भी बहुत सारी चीज़ें बाहर निकलने वाली है। So we have to wait and watch what are the next updates I will let you know आज अगर कोई भी नई अपडेट आएगी या कल तक कोई अपडेट आती है, मैं आप तक ज़रूर पहुंचाऊँगी। तब तक साथ दीजिएगा, साथ रहिएगा। Do subscribe like comment and share if you can. Thank you thank you. Jai Hind. We want justice and we will get justice. Love you all.